Hello student, welcome to out studying classes. तो आज हम मैट्रिक्स के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे जो कि हर एक ईयर्स पूछे जाते हैं class 12 और बीएससी फर्स्ट ईयर में। ये क्वेश्चन आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक तरह से आप ये जान लीजिए कि ये मैट्रिक्स का मल्टीप्लाई है। मैट्रिक्स का मल्टीप्लाई बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही सीखना ज़रूरी है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो क्वेश्चन कह रहा है क्वेश्चन को देखिए। तो इफ़ ए इक्वल टू इतना मैट्रिक्स दिया है एंड बी इक्वल टू इतना मैट्रिक्स दिया है। ए इक्वल टू जो मैट्रिक्स दिया है ये हमारा टू गुने थ्री ऑर्डर का है और बी इक्वल टू जो मैट्रिक्स दिया है ये थ्री गुने टू मैट्रिक्स कह रहा है। और कह रहा है क्वेश्चन में then so that A B बराबर नहीं है बी ए, मतलब A B equal to not B A. क्या करना है आपको, ए बी को मल्टीप्लाई करना है और बी ए को मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। और उसको आपको दिखाना है कि वो बराबर नहीं है, यही आपको यहाँ पे प्रूव करना है। तो चलिए इसको हम प्रूव करते हैं। प्रूव करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे ए बी को निकालना होगा। तो देखिए ए बी, तो ए आपको कितना दिया है, टू गुने थ्री मैट्रिक्स, और बी ए कितना दिया है, थ्री गुने टू मैट्रिक्स। हम इसको लिख लेंगे और इसको मल्टीप्लाई करेंगे। यहाँ पे देखिए ये जो हमारा है टू गुने थ्री मैट्रिक्स है और यहाँ पे थ्री गुने टू मैट्रिक्स है, तो ये थ्री और थ्री क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। तो अब देखिए ये हमारा टू गुने टू मैट्रिक्स बनेगा। जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये जो हमारा टू गुने टू मैट्रिक्स बनेगा, टू गुने टू ऑर्डर मैट्रिक्स बनेगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए अब इसको मल्टीप्लाई कैसे करेंगे, आपको मल्टीप्लाई करते समय बहुत ही ध्यान से देखना है, ठीक है। एक माइनस प्लस भी गलती हुआ तो आपका सारा क्वेश्चन गलती हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए हम क्या करेंगे, ये जो रो है रो, इस रो को इस कॉलम से मल्टीप्लाई करेंगे। किससे, इस कॉलम से मल्टीप्लाई करेंगे। इस रो को इस कॉलम से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। देखिए फिर इसी रो से इस कॉलम को मल्टीप्लाई करेंगे, इसी रो से इस कॉलम को मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए जब आप इसको मल्टीप्लाई कीजिएगा तो वन से कीजिए टू में, तो क्या हो गया, टू वन जा टू, ठीक है। प्लस यहाँ पे देखिए जो हम प्लस का साइन है उसे हम देते जाएंगे, क्योंकि मल्टीप्लाई करते समय आपको प्लस का चिन्ह ही देना है। हो सकता है कि इसमें गुना करने पर माइनस आए तो माइनस को आप इस तरह से लिख लीजिएगा, ठीक है। अब माइनस टू से जब फोर का गुना कीजिएगा तो माइनस टू फोर क्या होता है, एट होता है। यहाँ पे क्या हो गया, माइनस एट, प्लस देखिए ब्रैकेट में माइनस एट, ठीक है। अब थ्री से इसको मल्टीप्लाई कीजिए, थ्री टू जा सिक्स हुआ, ठीक। अब यहाँ पे देखिए ये तो हमारा हो गया वन कॉलम का। अब इसी रो, इसी रो से इस कॉलम को मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। अब देखिए वन से थ्री के कीजिए तो थ्री वन जा थ्री, फिर माइनस टू, यहाँ पे प्लस का साइन दीजिए, फिर माइनस टू से फाइव को कीजिए तो माइनस टू और फाइव को मल्टीप्लाई कीजिएगा तो माइनस टेन यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। और फिर थ्री वन जा थ्री, ठीक है। अब देखिए इसका हमारा मल्टीप्लाई कंप्लीट हुआ। अब इस रो को, ये वाला जो रो है, ये वाला रो, अब इसी को इसी तरह से गुना करना है, इसको इस कॉलम से, फिर इसको इस कॉलम से, ठीक है। अब देखिए माइनस फोर टू जा माइनस एट, फिर बीच में प्लस दीजिए, यहाँ पे प्लस का साइन, फिर टू फोर जा एट, फिर प्लस, फिर फाइव टू जा टेन, ठीक है। अब ये हमारा हो गया। अब फिर इसको इस कॉलम से माइनस फोर थ्री जा ट्वेल्व, टू फाइव जा टेन, फिर माइनस फोर थ्री जा ट्वेल्व और टू फाइव जा टेन और फाइव वन जा फाइव, ठीक है। देखिए ये हमारा टू गुने टू ऑर्डर का मैट्रिक्स बन रहा है। अब देखिए यहाँ पे two plus minus minus eight और प्लस सिक्स, फिर three plus minus minus ten और प्लस थ्री। अब देखिए ये जो हमारा प्लस वाला भाग है ये सिक्स और टू है, इसको क्या कीजिएगा, इसको सिक्स और टू का ऐड कीजिए तो एट में से एट गया तो कितना आ जाएगा, जीरो, ठीक है। अब देखिए ये थ्री और थ्री ये दोनों प्लस वाला है, इसको ऐड कीजिए तो कितना आ गया, सिक्स, सिक्स में से टेन गया तो कितना आ जाएगा, माइनस फोर। क्यों? क्योंकि माइनस टेन हमारा जो है इसका चिन्ह ज़्यादा है, इसीलिए यहाँ पे माइनस फोर। अब देखिए ये हमारा क्या आ गया, टेन। देखिए अब ये और ये क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, ये और ये कैंसिल, क्या बच गया आपको, टेन बच गया, माइनस ट्वेल्व। अब देखिए जो हमारा प्लस वाला है उसको ऐड कीजिए, टेन और फाइव कितना हो गया, ट्वेल्व हो गया, ठीक है। ट्वेल्व सॉरी फिफ्टीन, फिफ्टीन में से ट्वेल्व जाएगा तो कितना आ जाएगा, तो थ्री हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जीरो जीरो, फिर यहाँ पे टेन माइनस फोर थ्री, ये हमारा मल्टीप्लेक्शन हो गया, ये हमने ए भी फाइंड कर लिया है। अब आपको बी ए फाइंड करना है, ठीक है। तो बी ए को भी इसी तरह से देखिए, यहाँ पे बी क्या दिया है, आप देखिए बी हमारा क्या दिया है, देखिए बी हमारा ये है two three four five one, यहाँ पे ए ये है one minus two three minus four two five. अब आपको यहाँ पे बी ए उसी तरह से निकालना है। देखिए बी और ए, बी ए को निकालिए तो बी ए तो two four two three five one, यहाँ पे one minus two three four two five. अब यहाँ पे देखिए ये हमको यहीं पे पता चल जाएगा कि जब हम बी ए को मल्टीप्लाई करके एक मैट्रिक्स फाइंड करेंगे तो हमको कितने ऑर्डर का निकलेगा, ठीक है। अब देखिए ये और ये यहाँ से कैंसिल हो गया तो थ्री गुने थ्री ऑर्डर का यहाँ पे मैट्रिक्स फाइंड होगा। अब यहाँ पे देखिए टू थ्री, फिर यहाँ पे देखिए इसको इस कॉलम से, फिर इसको इस कॉलम से, फिर इसको इस कॉलम से, ठीक है। अब मल्टीप्लाई कीजिए, यहाँ पे टू वन जा टू, क्या देना है, प्लस माइनस थ्री फोर को कीजिए माइनस ट्वेल्व। फिर यहाँ पे देखिए अब ये कॉलम खत्म हुआ, अब चलिए इस कॉलम से, इसी रो से इसी कॉलम को गुना करना है, सॉरी मल्टीप्लाई करना है। टू माइनस टू फोर, फिर यहाँ पे माइनस टू टू जा फोर, फिर थ्री टू जा सिक्स, फिर देखिए ये हमारा कॉलम क्या हो गया, खत्म हो गया। इससे इसको अब देखिए टू थ्री जा सिक्स, थ्री फाइव जा, यहाँ पे देखिए टू थ्री जा सिक्स और थ्री फाइव जा, देखिए यहाँ पे फिफ्टीन होगा, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए फोर वन जा फोर, फाइव फोर जा प्लस फिर माइनस ट्वेंटी, फिर फोर फोर टू जा माइनस फोर टू जा माइनस एट, फाइव टू जा टेन, फिर फोर थ्री जा ट्वेल्व, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब ये हमारा खत्म हो गया। इससे हमने इस तीनों कॉलम को गुना किए, अब इससे इस तीनों को, इस तीनों कॉलम को गुना करना है। देखिए बारी बारी से हमको इससे गुना करना है। टू वन जा टू, फिर फोर वन जा माइनस फोर, फिर माइनस फोर, टू टू जा माइनस फोर, फिर वन टू वहाँ टू वन जा टू, फिर टू थ्री जा सिक्स, वन फाइव जा फाइव, ठीक है। अब देखिए, अब देखिए यहाँ पे प्लस माइनस तो टू माइनस ट्वेल्व, फिर देखिए यहाँ पे माइनस फोर और यहाँ पे प्लस थ्री, तो सिक्स में से फोर गया तो कितना आ जाएगा टू, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्या होगा ट्वेंटी वन, यहाँ पे क्या होगा ट्वेंटी वन, ठीक है। फिफ्टीन और सिक्स को जोड़िएगा तो क्या होगा ट्वेंटी वन। फिर देखिए प्लस माइनस माइनस ट्वेंटी, फिर यहाँ पे माइनस एट और प्लस टेन, तो क्या होगा टेन में सेट गया तो टू, यहाँ पे इस दोनों को जोड़िए फाइव और two seven, two one three, ठीक है। अब यहाँ पे two plus minus minus four, यहाँ पे माइनस फोर और प्लस टू, तो माइनस का चिन्ह क्या है यहाँ पे ज़्यादा है, इसीलिए फोर में से टू गया टू, लेकिन क्या होगा माइनस टू, और सिक्स फाइव क्या होगा अलेवन, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ट्वेल्व में से टू गया तो माइनस टेन, यहाँ पे टू माइनस ट्वेल्व तो माइनस टेन, फिर टू, फिर ट्वेंटी, ट्वेंटी वन यहाँ पे दे दीजिए, ठीक है। अब देखिए ट्वेंटी वन, अब फोर, फोर में से ट्वेंटी, ट्वेंटी में से फोर गया तो क्या होगा माइनस सिक्सटीन, यहाँ पे टू, फिर थर्टी सेवन, ठीक है। टू में से फोर गया तो माइनस टू, फिर माइनस टू, यहाँ पे अलेवन। अब यहाँ पे देखिए हमने बी ए को क्या किया, फाइंड कर लिया यहाँ पे। अब देखिए जो हमें ए बी निकला है वो कितना निकला है, तो ए बी हमको zero minus four ten three, जो आपने ऊपर फाइंड किया है बस हमने इसी को यहाँ पे लिख लिया है। यहाँ पे देखिए बी ए निकला है जो कि अभी आपको निकला है, तो बी ए लिख लिए। अब देखिए क्या ये दोनों बराबर है, क्या ए बी हमारा बी ए बराबर है, तो यहाँ पे ए बी और बी ए बराबर नहीं है, तो हम लिखेंगे देन प्रूव्ड, हमने प्रूव्ड कर दिया कि ए बी बराबर नहीं है बी ए, ठीक। यही हमारे यही हमारा जो क्वेश्चन था, कह रहा था कि आपको ये प्रूव करना है, तो हमने प्रूव कर लिया, तो हमारा क्वेश्चन क्या हुआ, सॉल्व हो गया, ठीक है। अगर आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया है, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching.